स्टूडेंट्स देखिए क्वेश्चन नंबर, ये कोई क्वेश्चन नंबर क्या है, ये CBSE two thousand I think कब आया था, 16 में क्वेश्चन, ठीक है। बहुत आसान क्वेश्चन है। देखिए कह रहा है AP and BP are tangent, ठीक है, AP ये दिख रहा है AP and BP tangent है। तो सुनो, सबसे पहली बात तो सुन लो, अगर ये देखो पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट ए और ये एक्सटर्नल पॉइंट पी है, सो पी से ए तक और पी से बी तक ये लेंथ इक्वल होंगे। पी ए का लेंथ पीबी के इक्वल हो गया, यस और नो, क्योंकि एक्सटर्नल पॉइंट से ड्रॉ किए गए टेंजेंट के लेंथ इक्वल होते हैं, और टेंजेंट के लेंथ का डेफिनेशन क्या होता है, एक्सटर्नल पॉइंट से लेकर पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट तक की डिस्टेंस, आगे नहीं देखना, ये लेंथ नहीं देखनी आगे की, ठीक है। पी से ए तक देखो, पी से बी तक देखो, तो P is equal to P B हो गया, ठीक। चलो अब सुनो, एक बात और बताना चाहता हूं कि जब P is equal to P B हो गया, अच्छा पूछा क्या इसने, AP की लेंथ दिया है 5, यानी कि जितना AP होगा उतना ही पीबी होगा, ठीक। तो AP PB दोनों ही आपस में इक्वल होंगे, ठीक है। चलो यानी कि AP PB के इक्वल है, दोनों ही आपस में कितने होंगे, 5 के इक्वल होंगे, ठीक है, बहुत बढ़िया बात है। अब आगे देखो क्या कह रहा है, कह रहा है कि angle A P B 60, angle A P B, ये वाला एंगल उसने आपको 60 दे दिया, सही है, बहुत बढ़िया। अब कुछ बच्चे सोच रहे होंगे कि ट्रिग्नोमेट्री लगा लें यहाँ पर, उसने आपको बोला कॉर्ड ए बी की वैल्यू निकालो। देखो ट्रिग्नोमेट्री तो तब आप लगाओगे जब कोई राइट एंगल ट्रायंगल होगा, ठीक। तो राइट एंगल ट्रायंगल तो है नहीं है। अब राइट एंगल तो तब होगा ना जब आप यहाँ से एक से ओ को ए से ज्वाइन करो, तो ये रेडियस पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट पे 90 हो जाएगा ऐसे, या तो आप पूरा कंस्ट्रक्शन करो, इसको यहाँ पे ज्वाइन करोगे, ठीक, तो बहुत लंबा हो जाएगा, ठीक है ना। वैसे नहीं करते हैं, बहुत आसान क्वेश्चन है, कुछ नहीं करना है यहाँ पे आपको। देखिए बहुत आसान है, बस आपको यहाँ ट्राइंगल, आइसोसेलेस ट्राइंगल की प्रॉपर्टी लगानी है। सुनो ध्यान से, आइसोसेलेस ट्राइंगल क्या कहता है, या ट्राइंगल की एक प्रॉपर्टी होती है क्या कि इक्वल साइड के अपोजिट वाले एंगल इक्वल होते हैं। ये देखो अगर कोई ट्राइंगल है ए बी सी, ठीक, तो इसमें जो साइड्स इक्वल होते हैं ना, साइड के अपोजिट वाले एंगल इक्वल होते हैं। तो ये देखो ए बी के अपोजिट ये वाला एंगल है सी और ए सी के अपोजिट ये वाला एंगल है बी, यानी कि अगर ए बी की लेंथ ए सी के इक्वल है तो ये वाला एंगल इसके इक्वल होगा, बस खत्म। यही यहाँ पर भी होगा, चेक कर लो। ये जो ट्राइंगल है आपका पी ए बी में है ना, पी ए की लेंथ किसके इक्वल है, पी बी के, तो इक्वल साइड के अपोजिट वाले एंगल भी इक्वल होते हैं, ठीक है। Angles opposite equal sides are equal, तो ये वाले साइड के अपोजिट कौन आ रहा है बताओ, बी, और ये वाले साइड के अपोजिट कौन आ रहा है बताओ, ये वाला एंगल, दोनों इक्वल होंगे तो दोनों को एक्स एक्स मान लो। अब ट्राइंगल ए पी बी में एंगल सम प्रॉपर्टी लगा दो, एक्स की वैल्यू आपको पता चल जाएगी, फिर मैं बताऊंगा कि क्या हो रहा है। देखो ट्राइंगल ए पी बी में लगाओ एंगल सम प्रॉपर्टी, क्या हो जाएगा बताओ, ये एक्स है, ये सिक्सटी एक्स है, ठीक, तो क्या हो जाएगा x plus sixty plus x is equals to one eighty, तीनों एंगल का sum one eighty, x plus x हो गया आपका टू एक्स, सिक्सटी गया राइट में, वन एट्टी माइनस सिक्सटी कितना हो गया one twenty, two x is equals to one twenty, तो एक्स कितना हो जाएगा वन ट्वेंटी बाय टू, कितना हो जाएगा सिक्सटी। तो इस तरीके से खास बात ये हो गई इस क्वेश्चन में, ध्यान से चेक कर लो कि ये एंगल भी कितना हो गया सिक्सटी, सही है भाई, x की वैल्यू सिक्सटी ना, तो ये भी सिक्सटी हो गया, और ये एंगल भी कितना हो गया, x की वैल्यू सिक्सटी, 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 और ये भी सिक्सटी हो गया। आप सुनो, अगर कोई ऐसा ट्राइंगल है जिसमें तीनों एंगल सिक्सटी, सिक्सटी, सिक्सटी होते हैं तो वो ट्राइंगल होता है इक्विलेटरल ट्राइंगल, और इक्विलेटरल ट्राइंगल में तीनों साइड इक्वल होती हैं, ठीक। तो इसलिए आपका जो ट्राइंगल है, मैं अब फटाफट कर दे रहा हूँ, ट्राइंगल ये क्वालिफाई कर गया किसके लिए, कौन सा ट्राइंगल, पी ए देखो triangle P A B qualify कर गया is an equilateral triangle is an equilateral हम्म तो ये अगर एक इक्विलेटरल ट्रायंगल हो गया तो इसके तीनों साइड ही इक्वल हो जाएँगे। भाई इक्विलेटरल ट्रायंगल क्या होता है? जिसमें तीनों साइड इक्वल होते हैं, तीनों एंगल भी 60 60 60 होते हैं। तो पी ए की लेंथ ठीक पीबी की लेंथ और कॉर्ड ए बी की लेंथ आपस में इक्वल हो जाएँगी। पी ए पी बी दिया था फाइव तो ए बी भी कितना हो जाएगा? फाइव खत्म। तो कॉर्ड ए बी की लेंथ कितनी हो गई? फाइव सेंटीमीटर ओके कोई डाउट है बताइए? बहुत आसान क्वेश्चन है, कर लीजिए।